तो दोस्तों मेरे एटीएम कार्ड की तरह दोस्तों आपके एटीएम में भी कुछ इस तरह का प्रॉब्लम आ चुका है दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हो। हम दोस्तों अभी कुछ यहाँ पे वेबसाइट में खरीद रहे हैं दोस्तों, कुछ परचेस कर रहे हैं ऑनलाइन। अब दोस्तों जैसे ही यहाँ पे हम पेमेंट करने के लिए अपना कार्ड नंबर, सीवीवी, एक्सपायरी सब डाल देते हैं, उसके बाद पे नाउ पे जाते हैं दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हो क्या एरर आ रहा है, your card is not supported. अब दोस्तों ये प्रॉब्लम आ रहा है और मेरा पेमेंट हो ही नहीं रहा है। तो दोस्तों इस वीडियो में बताएंगे कि ये आखिर में प्रॉब्लम है क्या, मेरा इस चीज का क्या सॉल्यूशन है और दोस्तों ये क्यों आ रहा है दोस्तों। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो मेरा जो एटीएम कार्ड है ये दोस्तों रुपए कार्ड है। जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ भी ये चीज लिखा हुआ है, ये जो सिंबल होता है रेड और ये येलो कलर का, ये दोस्तों ये रुपए कार्ड का होता है। और मेरा कार्ड भी आप देख सकते हो यहाँ पे रुपए डेबिट लिखा हुआ भी है। अब दोस्तों प्रॉब्लम मेरा कार्ड में नहीं है दोस्तों, या फिर हमने कार्ड का डिटेल भी गलत नहीं डाला है दोस्तों, क्योंकि आप देख सकते हो यहाँ पे your card is not supported लिख रहा है। अगर हम गलत डालते दोस्तों तो यहाँ पे इनवैलिड कार्ड, इनवैलिड नंबर लिखता। तो दोस्तों ऐसा इसलिए हो रहा है कि जहां पे हम पेमेंट करना चाह रहे हैं, जैसा कि देखिए नौ सौ निन्यानवे का हमें पेमेंट करना है। अब ये दोस्तों जो वेबसाइट है जिसको हम ये नौ सौ निन्यानवे रुपए पैसा भेजने वाले हैं, वो दोस्तों इंडिया का नहीं है, कहीं दूसरे देश का है, मतलब दूसरे कंट्री का है दोस्तों। और वो कंट्री मेरा जो ये रुपए कार्ड है वो एक्सेप्ट नहीं कर रहा है दोस्तों, वहां पे उसका सर्विस नहीं है। दोस्तों आपको बता दें कि रुपए कार्ड इंडिया का दोस्तों अपना कार्ड है। और दोस्तों अभी तो क्या हो रहा है कि नया में मतलब बहुत सारे जगह नया कंट्री में ये कार्ड एक्सेप्टेबल हो चुका है दोस्तों। भारत सरकार ने बहुत सारा कंट्री में ये अलाउ कर दिया है, लेकिन अभी भी बहुत सारा ऐसा चाइनीज कंपनी है, जैसे कोई इंटरनेशनल वेबसाइट है, वहां पे दोस्तों अभी भी ये कार्ड का वैल्यू नहीं है दोस्तों। वहां पे आपको क्या करना होगा, जैसा कि देखिए मेरा यहाँ पे नॉट सपोर्टेड लिख रहा है, तो दोस्तों यहाँ पे अन्य यहाँ पे कोई और मेथड से हम पेमेंट करेंगे, यहाँ पे डेबिट कार्ड सपोर्ट नहीं हो रहा है। आपको दोस्तों उनसे मास्टर कार्ड या फिर वीजा कार्ड लेना होगा, क्योंकि दोस्तों रुपए कार्ड यहाँ पे एक्सेप्टेबल नहीं है इस वेबसाइट में, यहाँ पे इससे पेमेंट नहीं होगा। आप दोस्तों इसमें भी कई लोग का प्रॉब्लम ऐसा होता है दोस्तों कि उनके पास मास्टर कार्ड भी है या फिर हो सकता है वीजा कार्ड भी है दोस्तों, फिर भी यही वाला प्रॉब्लम आता है अनसपोर्टेड। तो दोस्तों उनका जो प्रॉब्लम होता है दोस्तों वो आपके बैंक से होता है दोस्तों, क्योंकि आपके पास पहले से ही मास्टर कार्ड और वीजा कार्ड है, फिर भी दोस्तों यही वाला प्रॉब्लम आपके साथ आ रहा है। तो दोस्तों हम बताते चले कि जो भी आपका बैंक होता है दोस्तों वो इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन ऑन होके नहीं आता है। मतलब जब आप नया डेबिट कार्ड इशू करते हो, बैंक से आता है आपका, तो वहां पे आपका इंटरनेशनल जो ट्रांजैक्शन होता है, मतलब आप दूसरे कंट्री में आप पैसा भेजना चाहोगे अपने कार्ड से, तो दोस्तों वो बंद किया हुआ रहता है, वो ऑफ किया हुआ रहता है दोस्तों। तो आपको क्या करना है, जो भी कार्ड है, जैसा देखिए मेरा ये पंजाब नेशनल बैंक है, तो दोस्तों इसका पीएनबी वन नाम का ऐप आता है। अगर एसबीआई का है तो एसबीआई योनो का ऐप आता है। दोस्तों आप अपने ऐप में जाइए, वहां पे आपको इंटरनेशनल transaction को ऑन करना पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि जो भी आप वेबसाइट पे परचेज कर रहे हो दोस्तों बहुत सारे कंपनी बाहर का ही होता है, इंडिया का वैसे ज्यादा है नहीं। जैसा कि देखिए कोई चीज आप अगर आप flipkart पे ही खरीदते हो या फिर कोई यहाँ पे ऐप का ही खरीदते हो दोस्तों, जैसा मेरा वेबसाइट था वो कहीं और कंट्री का था दोस्तों, तो वहां पे ये वैलिड नहीं हो पाता। तो दोस्तों वहां पे आपको इंटरनेशनल transaction ऑन करना ही पड़ेगा और वहां पे लिमिट भी होता है दोस्तों कि आप कितने का transaction करना चाहते हो। हो सकता है वहां पे दस हजार बीस हजार तक का करो और यहाँ पे आप पचास हजार यहाँ पे पेमेंट कर रहे हो, उस वक्त में भी आपका पेमेंट नहीं हो पाएगा। वहां पे आपको सब कुछ ऑन करना पड़ता है दोस्तों, क्योंकि ये बहुत ही सिक्योरिटी वाला चीज है, बैंक से रिलेटेड है। आपको इंटरनेशनल transaction ऑन कर लेना है और आपका वीजा या मास्टर कार्ड होना चाहिए, बस यही था दोस्तों। अब आप देख सकते हो दोस्तों वेबसाइट वही है मेरा, पहले जो था वही वाला है। अब दोस्तों मेरा देख सकते हैं यहाँ पे मैंने मास्टर कार्ड यहाँ पे लगाया है और उसका देख सकते हो प्रोसेस आगे बढ़ चुका है दोस्तों। यहाँ पे मेरे फोन में ओटीपी आ चुका है। जैसे ही दोस्तों ओटीपी कंफर्म करेंगे, मेरा जो पेमेंट अनसक्सेस हो रहा था अब यहाँ पे वैलिड हो चुका है, क्योंकि दोस्तों हमने यहाँ पे मास्टर कार्ड यूज किया है दोस्तों। अब मेरा पेमेंट यहाँ पे सक्सेस हो चुका है, देख सकते हो यहाँ पे सक्सेसफुल होने का मैसेज भी आ चुका है दोस्तों। तो दोस्तों यही था जानकारी, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।